नमस्कार, आप देख रहे हैं Panchpargana khabar और मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों से। झारखंड के Dumka जिले में एक पति ने अपनी पत्नी के प्रेमी की लाठी डंडे से पीट पीट कर हत्या कर दी। घटना के बाद पुलिस ने आरोपी पति काजल पुजहर को गिरफ्तार कर लिया है। ये घटना टोंगरा थाना क्षेत्र के भालका गांव की है। जानकारी के अनुसार काजल पुजहर की पत्नी के साथ में श्यामलाल पुजहर के बीच प्रेम प्रसंग का मामला लंबे समय से चल रहा था। महिला का पति काजल पुजहर को इस प्रेम प्रसंग की जानकारी नहीं थी। काजल रोज मजदूरी करने पश्चिम बंगाल जाया करता था, क्योंकि भालका गांव बिल्कुल पश्चिम बंगाल की बीरभूम जिला की सीमा पर अवस्थित है। रोज की तरह ही काजल गुरुवार को भी काम कर अपने घर लौटा। घर के अंदर जाते ही कमरे में श्यामलाल और उसकी पत्नी को एक साथ आपत्तिजनक स्थिति में देखा। ये देखते ही वो गुस्से में बेकाबू हो गया और श्यामलाल पुजहर पर लाठी डंडे से प्रहार करना शुरू कर दिया। लाठी डंडे से पिटाई करने पर श्यामलाल की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं घटना की सूचना टोंगरा थाना की पुलिस को मिली। पुलिस पहुंची और आरोपी काजल पुजहर को गिरफ्तार कर लिया। हत्या में प्रयुक्त किए गए लाठी डंडे को भी पुलिस ने जब्त किया है। मृतक की बहन शंकरी देवी के बयान पर आरोपी काजल पुजहर के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज की गई है। जानकारी होगी कि मृतक श्यामलाल की पत्नी काफी समय पहले पति को छोड़ चुकी है। श्यामलाल अकेले गांव में रहता था और काजल की पत्नी के साथ अफेयर चल रहा था।